Hi fam, this is Sajid and you're watching my YouTube channel Technical Saaz. आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि Windows 10 में हम विंडोज़ अपडेट को कैसे रोक सकते हैं। इसके दो मेथड हैं, दोनों मेथड मैं आपको लाइन से बताऊंगा। देखिए स्क्रीन पर आपको दिख रहा है दिस पीसी, इसमें राइट क्लिक करेंगे, थर्ड ऑप्शन है मैनेज, मैनेज में जाएंगे। इसके बाद ये विंडो अपेयर होगा। इसमें देखिए नीचे, सबसे नीचे लेफ्ट साइड पे सर्विसेज एंड एप्लीकेशंस, इस पर क्लिक करते हैं। राइट साइड में आ गया सबसे टॉप पे सर्विसेज, डबल क्लिक करेंगे और आपको सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आ जाना है। यहाँ पे लिखा होगा विंडोज़ अपडेट, ये आ गया विंडोज़ अपडेट। अभी देखिए इसकी जो आ, सर्विस है रनिंग पे है। अभी हम इसको स्टॉप करेंगे, ये देखिए यहाँ पर स्टॉप लिखा हुआ है, स्टॉप पे क्लिक करेंगे, ये विंडोज़ अपडेट ऑफ हो गया। ये हमारी फर्स्ट मेथड है। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें सेकंड मेथड के थ्रू हम कैसे जाएंगे। आपको विंडोज़ की के साथ आर प्रेस करना है और यहाँ पे टाइप करना है G P edit dot M S C, okay पे क्लिक करेंगे। स्क्रीन को मैक्सिमाइज करते हैं। ये देखिए ये है fourth option administrative templates, arrow पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम जाएंगे विंडोज़ कंपोनेंट्स पे, स्क्रॉल डाउन करते हुए हम नीचे आएंगे। नीचे में देखिए ये लिखा है विंडोज़ अपडेट। इसके बाद राइट साइड में ये लिखा हुआ है कॉन्फ़िगर automatic updates, इसमें राइट क्लिक करेंगे, एडिट पे जाएंगे। एडिट पे जाने के बाद यहाँ पर हमने नॉट कॉन्फ़िगर्ड रखा है, इसको आप इनेबल भी कर सकते हैं, डिसेबल भी कर सकते हैं। यहाँ हमको डिसेबल के बारे में बता रहे हैं, डिसेबल करेंगे, अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे। ये हो गया हमारा सेकंड मेथड। दोनों मेथड से आप विंडोज़ अपडेट को ऑफ़ कर लेंगे, ये परमानेंट ऑफ हो जाता है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारे सारे वीडियो की अपडेट मिलती रहे।